गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज का वीडियो होगा गुलाब के ऊपर। मेरे पास काफ़ी दिनों से रिक्वेस्ट आ रहा था कि गुलाब के ऊपर मैं वीडियो क्यों नहीं बना रहा हूँ, लेकिन प्रॉब्लम यह है, आप सबको पता है कि हालत बहुत ख़राब था एक्चुअली बारिश की वजह से। तो इसी के चलते मैं वीडियो भी शूट नहीं कर पा रहा था और पौधे भी काफ़ी सही हालत में नहीं थे, शूट करने के लायक नहीं थे, पूरा गीला। तो उस टाइम पे मैं केयर आपको प्रॉपरली बता भी नहीं पाता। और ये देखिए, बारिश की वजह से जो प्रॉब्लम आ चुका है ऑलरेडी पौधे में, ब्लैक स्पॉट एकदम ये कंफर्म है, आपके पौधे में भी आएगा शायद या आ चुका है। तो ये जो पौधा मैंने चूज़ किया है आज के डेट में, ऑलरेडी मैं आपको शो कर चुका हूँ। मेरा एक वीडियो पड़ा हुआ है, आप देख सकते हो कि गुलाब में ज़्यादा फूल पाने के लिए ये चार चीज़ अभी डाला जाए। तो वहाँ पे मेरा कॉन्सेप्ट कुछ इस तरीके का था कि ज़्यादा फूल पाने के लिए मेरा, मेरे पास ज़्यादा डाली होना चाहिए। जितना ज़्यादा स्टेम होगा उसके पास उतना ज़्यादा उसमें फूल आएंगे। ये सिंपल कॉन्सेप्ट था। तो मैंने वहाँ पे कंसंट्रेट किया था और जो भी खाना आपको रेकमेंड किया था वो सिर्फ और सिर्फ नए डाली को निकालने के लिए दिया जाता है। ये देखिए, ये ब्लैक स्पॉट आ चुका है ऑलरेडी। तो वो वीडियो अगर आप देखे हो तो आपको पता चल गया होगा कि पौधा कितना ज़्यादा ग्रोथ किया है। तो अभी जो बारिश हुआ है इस समय के बाद इस पर्टिकुलर टाइम में हमें कैसे इसको केयर करना चाहिए इसके ऊपर बात करेंगे। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर लो और बगल में दिए हुए घंटी को दबा दो ताकि आगे आने वाले नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। तो यहाँ पे हमें पहला जो काम करना है वो है सारे पुराने पत्तों को जो भी पीले पड़ चुके हैं या जिसमें भी आपका ब्लैक स्पॉट आ चुका है उन सबको आप यहाँ से हटा दीजिए। हटाने के बाद आपको जो बेस का पोर्शन है, ये देखिए कुछ नीचे गिरे हुए हैं पत्ते, इन सबको आपको क्लीन कर देना है। पौधे के बेस को या पौधे को आप जितना ज़्यादा नीट एंड क्लीन रख सकते हो उतना कम फंगस इन्फेक्शन आपके पौधे में आएगा, क्योंकि ये पुराने पत्ते पड़े पड़े सड़ जाते हैं। आप पानी डालते हो, आप खाद डालते हो या कोई भी दूसरा चीज़ डालते हो तो वहाँ पे क्या होता है, ये पूरा सड़ जाता है। और सड़ने के टाइम पे जैसा कि हम सबको पता है कि वहाँ पे बैक्टीरिया बोलिए, फंगस बोलिए, इसका इन्फेक्शन चालू होता है। तो डेफिनेटली अगर आप इस सब चीज़ों को हटा देते हो सही टाइम पे तो पौधे में फंगस का इन्फेक्शन कम होगा, उतना पौधा तेज़ी से बढ़ेगा। और यही एक्चुअली चाहिए हमें, क्योंकि पौधे का जो ग्रोथ है वो बीच में अगर बाई चांस रुक जाता है सीज़न के दौरान तो डेफिनेटली आपको 10 से 12 दिन का नुकसान हो जाता है। और ये हम अफोर्ड नहीं कर सकते, क्योंकि पूरा साल मेहनत करने के बाद ये कोई सीजनल प्लांट नहीं है कि चलिए तीन महीने का पौधा है, जो हुआ हुआ बाद में ख़त्म हो गया, तो ऐसा वाला नहीं है। इसलिए इस टाइम के दौरान ये सब चीज़ों का स्पेशली ध्यान रखा जाता है। तो चलिए ये तो कंप्लीट हो चुका है। और पौधा अभी देखिए, थोड़े देर पहले आपको जैसा दिख रहा था, अब पौधा बहुत ज़्यादा फ्रेश लग रहा है। तो इससे फ़ायदा हमें ये होता है, एक तो देखने में जो चीज़ अच्छा लगता है, मन को भी थोड़ा शांति मिलता है। तो ये तो था एक पर्टिकुलर पोर्शन जहाँ पे हमें साफ़ सफाई का काफ़ी ध्यान रखना है पौधे के ऊपर स्पेशली। और दूसरा चीज़, अभी इसमें जो न्यूट्रिशन या प्रोटेक्शन हमें देना है उसके बारे में चलिए जान लेते हैं। तो न्यूट्रिशन के लिए हम इस्तेमाल करते हैं इस समय पे स्पेशली कोई हेवी डोज कुछ नहीं, ये अमाइनो एसिड है और amino acid actually cell division में काम करता है। सेल डिवीज़न प्रॉपर बनाता है, जितना ज़्यादा सेल डिवीज़न होगा उतना प्रॉपर पौधे का ग्रोथ होगा। तो ये तो एक पर्टिकुलर पोर्शन था। ये देखिए कॉम्पोजिशन इसका यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आपको यही कंपनी का नहीं लेना है, मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपको कि मैं जो भी कंपनी का शो करता हूँ, आप सब लोग पूछते रहते हो कि कहाँ मिलेगा कहाँ मिलेगा। आप सिंपली केमिकल फार्मूला पे कंसंट्रेट कीजिए। हर कंपनी हर पर्टिकुलर स्टेट में नहीं मिल सकता है, और अगर आप हर एक चीज़ को बाहर से मंगवाते हो तो ये काफ़ी कॉस्टली हो जाएगा। तो ज़रूरत कुछ नहीं, आप सिंपली अमाइनो एसिड को यूज़ कीजिए, आपके पास जो भी अवेलेबल है उसी से काम बन जाएगा। अमाइनो एसिड मैंने लिया है टू एम एल और इसके साथ मैंने और एक चीज़ का ऐड किया है two gram mancozeb. Mancozeb black spot के लिए सबसे बेहतर दवाई है। अगर मैंकोजेब आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप सैफ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इस तरह से पूरे पौधे को आपको नहला देना है। और ये देखिए मैं करके आपको दिखा देता हूँ। इसके लिए बारिश के बाद कोई भी हेवी केमिकल एनपीके या कोई भी दूसरा केमिकल खाद का इस्तेमाल पौधे के ऊपर ना ही करे तो बेहतर रहता है। रीज़न ये है कि सबसे पहले तो सूरज प्रॉपरली अभी तक उग नहीं रहा है और बेस जो है वो अभी भी काफ़ी ज़्यादा गीला है, तो इसके चलते प्रॉब्लम जो आएगा बेस में वही केमिकल स्टे हो जाएगा, पौधा तो खा नहीं पाएगा।
और क्या होता है उससे, जो भी रूट का फॉर्मेशन आप लोगों ने किया है ह्यूमिक एसिड वगैरह ये सब डाल के, वो रूट वहाँ पे केमिकल के मौजूद होने के वजह से जल जाते हैं और पौधे को फिर से आपको रेडी करना पड़ेगा। तो ऐसा नहीं कि आपका रूटीन वर्क है कि आपको इस पर्टिकुलर डेट में ये डालना है, उसका मतलब ये नहीं कि टेम्परेचर वेदर जैसा भी हो मैं वो रूटीन फॉलो करता रहूँगा। बीच-बीच में इम्प्रोवाइजेशन काफ़ी ज़रूरी चीज़ है। मेरा ये वीडियो डालने का कोई इंटेंशन तो था नहीं आज, लेकिन मुझे लगा बहुत सारा क्वेश्चन भी आ रहा था इसके बाद हम लोग क्या करें, तो इसलिए मुझे लगा कि आप लोगों को शो कर देना चाहिए। ये मेरा लापरला का पौधा है। मैंने यही पिक्चर कुछ दिन पहले अपने कम्युनिटी में शेयर किया था, तो बहुत सारा रिक्वेस्ट आया कि इस पर्टिकुलर पौधे को हमें दिखाया जाए, तो इसके लिए मैं इसे अलग से शो कर रहा हूँ। ये एक परफेक्ट कट फ्लावर है और इसका मतलब मैं आपको क्या कहूँ, ये अगर कट करके इस हालत में अगर आप अपने घर में रख देते हो तो इसी हालत में ये कम से कम 20 से 25 दिन तक स्टे कर सकता है, थोड़ा सा पानी मिल जाए तो। तो दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें चैनल को। देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।